दोस्तों, आज हम इस Led Bulb को रिपेयर करेंगे। ये Led Bulb बिल्कुल भी वर्क नहीं कर रहा है। ये Led Bulb थोड़ा सा यूनिक है अदर Led Bulb के मुकाबले। अब इसमें जो फॉल्ट है उसका सॉल्यूशन कैसे किया जाएगा मैं आपको यहाँ पर डिटेल से बता दूंगा। सबसे पहले हमने इसका डिफ्यूज़र हटा दिया है और यहाँ पर देखिए, सबसे पहले तो इसको शॉर्ट कर लेता हूँ। शॉर्ट करने से ये डिस्चार्ज हो जाता है। फिलहाल मुझे यहाँ पर प्रॉब्लम दिख गया है, अगर आपको दिख गया हो तो कमेंट सेक्शन में वीडियो को पॉज करके बता सकते हैं। अगर वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ लाइक कर लेना। अब यहाँ पर सबसे पहले मैं इसके ड्राइवर सेक्शन से आने वाले वोल्टेज को चेक करूँगा, क्या हमें यहाँ पर वोल्टेज मिल रहा है या फिर नहीं, ये कंफर्म करना ज़रूरी है। उसके बाद ही हम जो फॉल्ट हमें दिखा है उस पर काम करेंगे, क्योंकि वोल्टेज ही नहीं रहेगा तो सामने करके भी कोई फ़ायदा नहीं। फिलहाल वोल्टेज यहाँ पर बन रहा है 74, यानी कि ठीक है, बट इतने जो बल्ब लगे हुए हैं उसमें मुझे यहाँ पर दो दो के पेयर्स लग रहे हैं। तो यहाँ पर एक चीज़ मुझे यहाँ पर देखने के लिए मिल रही है, पहले मैं आपको दिखा देता हूँ इसको शॉर्ट करके। देखिए, ये देखिए शॉर्ट करके चल रहा है। इसका मतलब है कि जो अंदर से वोल्टेज बन रहा है वो बिल्कुल सही है, बस mcpcb में दो बल्ब हमारे ख़राब हैं। यहाँ पर अभी आपको मैं इसका सॉल्यूशन बताऊंगा। इससे पहले बता दूं, आप अगर गौर करें तो इसमें दो दो बल्ब के पेयर बने हुए हैं। देखिए दो दो बल्ब के यहाँ पर पेयर बने हुए हैं। दोस्तों, आप में से आज तक कितने लोगों ने ऐसी mcpcb देखी है जिसमें दो दो बल्ब के पेयर बने हुए होते हैं? शायद बहुत कम लोगों ने देखी होगी। चलिए मैं आपको हटा के यहाँ पर दिखाता हूँ। ये दो दो बल्ब के जो पेयर हैं आपस में दो बल्ब पैरेलल पे लगे हुए हैं। अगर आप सोच रहे हो तो ये सीरीज में है, तो सीरीज में तो होते ही हैं सभी बल्ब, बट यहाँ पर दो दो के पेयर सीरीज यहाँ पर पैरेलल पे लगे हुए हैं। यानी कि अगर एक बल्ब खराब होगा तो साथ में दूसरा बल्ब भी खराब होने के चांसेस बढ़ जाएंगे। और यहाँ पर जब खराब होंगे ज़्यादातर दो बल्ब ही ख़राब होंगे। यहाँ पर अगर आपके पास दो बल्ब नहीं है तो एक बल्ब से भी आप काम चला सकते हैं। आगे देखिए वीडियो पे मैं आपको पहले इस पीसीबी को क्लीन करके दिखाता हूँ। देखिए यहाँ पर जो भी यहाँ पर टुकड़े वगैरह इसके बचे हुए हैं वो थोड़ा सा हटा के आप इसको क्लीन कर लेना, थोड़ा सा पेस्ट वगैरह लगे लगा लेना और अच्छी तरीके से क्लीन हो जाएगा। दोस्तों, अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके एक प्यारा सा कमेंट ज़रूर कर लेना। तो यहाँ पर देख सकते हैं आप, अब मैं इसकी जगह पे एक दूसरा बल्ब यहाँ पर इंस्टॉल करूँगा और कहाँ से इंस्टॉल करना है मैं आपको दिखाऊंगा। ये देखिए एक ख़राब Led Bulb है और ख़राब Led Bulb में जो mcpcb थी उसमें कुछ बल्ब हमारे बिल्कुल सही हैं। तो सोल्डरिंग आयरन को जस्ट उस Led Bulb के नीचे लगाइए जिसको आप निकालना चाहते हो। तो लगभग पाँच से दस सेकंड के अंदर ये mcpcb जो एलईडी बल्ब आप निकालना चाह रहे हैं बिल्कुल वो इस तरीके से निकल के साइड हो जाएगा। देखते रहिए आप, बिल्कुल लाइव आपके सामने है। यहाँ पर इस तरीके से हीट करना है इसके जस्ट नीचे और वो एलईडी आपका निकल के बिल्कुल साइड हो जाएगा। थोड़ा सा आपने हटाना है और ये बल्ब हमने फिर इंस्टॉल करना रहेगा। यहाँ पर वाटेज का भी बहुत बड़ा रोल होता है, इसलिए आप यहाँ पर इन एलईडीज़ के बारे में जान लीजिए जिसको आप इंस्टॉल कर रहे हैं। ये तीन वोल्ट से भी ऑपरेट होती है, छः से भी ऑपरेट होती है, नौ से और बारह से भी ऑपरेट होती है। इसके बारे में डिटेल से जानने के लिए एक वीडियो आपको कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा पिन किया हुआ, तो उस वीडियो को देख के आप इन एलईडी बल्ब के ना वोल्टेज को ज्ञात कर सकते हैं, कितने वोल्ट का कौन सा एलईडी बल्ब है। अब इसको इंस्टॉल कैसे करना है, एक पार्ट छोटा और एक बड़ा मिल जाता है, वैसे आपको इधर पे मिल जाता है एक पार्ट बड़ा और एक पार्ट छोटा। तो यहाँ पर दो के बजाय सिर्फ आप एक भी लगाएंगे तो भी आपका काम बन जाएगा। इस तरीके से रखिए और फटाफट से इसको सोल्डरिंग कर दीजिए। याद रहे, जैसा आपको एलईडी बल्ब के ऊपर छोटे और बड़े पॉइंट्स मिल रहे हैं वैसे आपको पीसीबी पे भी मिल जाएंगे, तो उसी तरीके से आप इंस्टॉल इसको कर सकते हैं। और साइड पे आप सोल्डरिंग एंड को रखेंगे तो ये सोल्डरिंग हो जाता है बहुत ही आसान तरीके से। इस तरीके से कीजिए और सोल्डरिंग बिल्कुल परफेक्टली हो जाएगा। अब बारी है इसको टेस्ट करने की। ये देखिए होल्डर लगा हुआ है और उस बल्ब पे ध्यान दीजिए जो मैंने यहाँ पर चला के रखा हुआ, काफ़ी ब्राइटनेस है, मेरे चेहरे पे चमक रही है, इसलिए मैं बार बार इसको कंटिन्यू जला नहीं सकता क्योंकि बार बार मुझे भी दिक्कत होती है आंखों में। देखिए उस बल्ब पे ध्यान दीजिए जिसको मैंने चेंज करा था और बाद में बोलते कि सर वो बल्ब नहीं जला, तो यहाँ पर देख सकते हैं। अब मैं आपको इसकी ब्राइटनेस दिखाऊंगा कुछ देर में, पहले इसका डिफ्यूजर में लगा लेता हूँ और थोड़ा सा अच्छी तरीके से हिला के देख लेते हैं, बाद में हिले ना टूटे ना, इसलिए अच्छी तरीके से उसको देख लेंगे। बिल्कुल सही है, ठीक है। तो पैक कर लेते हैं और इसको हम आपको टेस्ट करके दिखाएंगे। और ये जो है इसके कुछ बल्ब हैं, बाद में भी काम देंगे, तो पहले आपको चेक करके दिखा देते हैं। चलिए ये देखिए परफेक्टली कोई भी यहाँ पर है ना वो समस्या नहीं है जो पहले देखने के लिए मिल रही थी। बिल्कुल वही ब्राइटनेस और वही वाटेज आपको फिर से मिलेगा। आप दो की जगह सिर्फ एक एलईडी बल्ब लगा सकते हैं, मैंने कि एक एलईडी इंस्टॉल कर सकते हैं। बारह वाट का है और ये परफेक्टली काम कर रहा है। वीडियो को लाइक करके शेयर करना ना भूलिए और प्यारा सा कमेंट जरूर कीजिएगा।